नमस्कार दोस्त प्राक्सूर्या चैनल में आप लोगों का स्वागत है मैं आप लोगों को इस वीडियो में यूपी बोर्ड हाइश्कूल और इंटर में पासिंग मार्क की नियम में बदलाव हुआ है इंटर में 33 की जग़ा 35 नियम में संसोधन हुए हाइश्कूल में 600 में स पांच में पास हैं तो अगली क्लास में प्रमिशन हो जाएगा इन सारे डिटेल्स को मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक सस्क्राइब सेयर और बेल आइकान जरूर दबाएएगा दोस्तों तो दोस्तों जो दो बड़े अहम बदलाव हुए है नमबर एक हाई स्कूल और इंटर्न में पासिंग मार्क हाई स्कूल में 33 परसेंट पासिंग मार्क और इंटर्न में 33 के जगा 35 परसेंट मार्क लाना अनिवार है हाई स्कूल में प्रेटिकल में 30 में से 10 नमबर और 70 में तेश नमर लाना अनिवार हैं और दोस्तों बता दुख हाई स्कूल में 6 सब्जक्ट होते हैं इसमें से यद 5 सब्जक्ट में आप पास हैं तब भी आप पास माने जाएंगे अगर एक सब्जक्ट पर आपका छूड़ जाता है या आप फेल होते हैं तब भी आप पास माने ज कि आप एक बिसे में पास हो सकते हैं और उसके बाद पाच बिसे में पास होकर अगली क्लास में आपका एडमिशन हो जाएगा और एक कमपार्डमेंट जुलाई में इसका पेपर होता है और दोस्तों इंटर में जो पासिंग मार्क है तैंटिस के जगा अब 35% यूपी और अगर एक बिसे में आप 27 नमर यानि कि 27 नमर आठ नमर कम भी बाते हैं तो आठ नमर का आप लोगों को ग्रिस्प मार्क नमर दिया जाएगा और उसमें इंटर में कमपार्मेंट की ब्यौस्था नहीं है तो आप लोग 5 इंटर में 5 में 5 बिसे में पास होना अनिवार है और हाई स्कूल में छे में से अगर चार में या पांच में पास होते हैं तब भी आप पास माने जाएंगे क्योंकि एक में कमपार्मेंट भरके आप पांच बिसे में पास हो सकते हैं दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आ है तो लाइक सस्क्राइब सेयर और बेल आइकान जरूर दबाईएगा दोस्तों और